हिंदी सिनेमा की वो पहली ग्रेजुएट अदाकारा जिसने दिलीप कुमार और राज कपूर की मां बनकर छोड़ी छाप।
राज बेटा, मेरी तो आंखें तरस गईं तुझे देखने को। पता है, पूरे एक बरस के बाद आया है आपकी तो।
वो तो हिंदी सिनेमा की पहली पढ़ी लिखी ग्रेजुएट सोसाइटी लेडी Actress थी।
मुरझाई मन की बगिया में आई बहार।
उन्होंने उस दौर में फिल्मों में काम करने का फैसला लिया जब महिलाओं के लिए ये किसी पाप से कम नहीं माना जाता था।
हवा तुम धीरे बहो।
सिनेमा इंडस्ट्री में पैर जमाने से लेकर अंग्रेजों से देश को स्वतंत्रता दिलवाने की लड़ाई में योगदान देने वाली एक निडर और बहादुर महिला थी वो। जेंटलमैन डाकू के पुरुष रूपी किरदार को जीवंत करने वाली एक दमदार अदाकारा थी वो। आपको ये जानकर हैरत होगी कि जब लक्स के विज्ञापन में विदेशी अदाकाराओं की जगह काम करने वाली वो पहली भारतीय हीरोइन बनी तो दुनिया भर में तहलका मच गया। हालांकि झंझावातों से भरी जिंदगी को पटरी पर लाने के लिए उन्होंने एक नहीं तीन तीन बार शादियां की, लेकिन नाकाम शादी और बिजनेस में घाटे की वजह से उनके जीवन में गुर्बत का दौर आ गया। दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि वक्त के सितम ने लाखों डॉलर कमाने वाली इस अदाकारा को अमेरिका जाकर बेबी सिटर, हाउसकीपर और लाइब्रेरियन के तौर पर काम करने के लिए मजबूर कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको उस अदाकारा से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिन्होंने उस दौर में फिल्मों में एक से बढ़कर एक रोल करते हुए अपनी छाप तब छोड़ी थी जब फिल्मों में महिलाओं का काम करना वर्जित था। उन्होंने अपनी अदाकारी के दम पर दशकों तलक लोगों के दिलों पर राज किया। उनका नाम था Leela Chitnis.
कैसे छिपोगे अब तुम, कैसे छिपोगे ओ तुमने साजना, कैसे छिपोगे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र और आप देख रहे हैं Flashback Moments. आज की मशहूर अभिनेत्री काजोल की कजिन परनानी लगने वाली Leela Chitnis का जन्म 9 सितंबर 1909 को महाराष्ट्र के Dharwad में हुआ। Karnataka के ब्राह्मण परिवार में जन्मी Leela Chitnis के पिता English literature के प्रोफेसर थे। Leela Chitnis ने भी उस जमाने में ग्रेजुएशन किया था जब लड़कियों के लिए शिक्षा गैर जरूरी समझी जाती थी और उसी दौर में उन्हें महाराष्ट्र की पहली ग्रेजुएट सोसाइटी लेडी के खिताब से नवाजा गया। पढ़ाई पूरी करने के बाद Leela Chitnis ने नाट्य मानवांतर नाम का एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन कर लिया। इस ग्रुप के साथ Leela Chitnis ने कुछ कॉमेडी और ट्रेजिक प्ले किए। ड्रामा करने के बाद जब लीला ने फिल्मों में काम करना शुरू किया तो काफी बवाल हुआ। हालांकि पढ़ी लिखी लीला ने किसी की फिक्र नहीं की। Leela Chitnis की पहली शादी पंद्रह या सोलह साल की उम्र में उनसे उम्र दराज शख्स से हुई, जो कि एक कम्युनिस्ट लीडर थे और उनका नाम गजानन यशवंत चिटनिस था। दंपत्ति ने अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और इस दौरान मार्क्सवादी स्वतंत्रता सेनानी मानवेंद्र नाथ राय को शरण देकर गिरफ्तारी का जोखिम भी उठाया। इस बीच उनके दाम्पत्य जीवन के सफर में चार बच्चे हो गए, लेकिन कुछ समय बाद लीला जी का पति से मनमुटाव होने पर उन्होंने अलग होने का फैसला किया। लेकिन इस फैसले ने उनके लिए मुसीबतों का पहाड़ खड़ा कर दिया। चार बच्चों की परवरिश बहुत बड़ी चुनौती बनकर सामने आ गई। खैर, वो एक मजबूत और निडर महिला थी। तलाक के बाद उन्होंने बच्चों की परवरिश के साथ साथ एक स्कूली शिक्षिका के रूप में काम किया और उस समय के मेलोड्रामा में भी अभिनय करना शुरू किया। कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता और Leela Chitnis ने इसी पर अमल करते हुए जो भी किरदार मिले निभाने शुरू कर दिए। शुरुआत में Leela Chitnis को फिल्मों में एक्स्ट्रा का रोल मिलता था। लीला ने उन किरदारों को सहर्ष स्वीकार किया और धीरे धीरे आगे बढ़ती गईं। जिस दौर में फिल्मों में एक्टिंग को ही घटिया काम माना जाता था, उस दौर में Leela Chitnis फिल्में करके बच्चों का पेट पाल रही थी। वो काम भले ही और लोगों के लिए घटिया और दोयम दर्जे का रहा हो, पर Leela Chitnis की तो उसमें जिंदगी बसी थी। फिर उनका वक्त बदला, क्योंकि उनको अपनी मेहनत के दम पर सागर मूवी टोन फिल्म में एक्स्ट्रा के रूप में काम करने का मौका मिला। इसके बाद उसी कंपनी की दूसरी फिल्म जेंटलमैन डाकू में उन्हें बतौर Actress पहली बार भूमिका निभाने का मौका मिला। इस फिल्म में उनका किरदार ऐसा था जिसमें उन्हें सिर्फ पुरुषों की पोशाक पहननी थी। लीला ने ये किरदार भी बाखूबी निभाया। फिर मास्टर विनायक की 1936 में आई फिल्म छाया में उनके दमदार काम को सराहा गया और उन्हें अदाकारा के रूप में पहचान मिलने लगी। लीला जी अपने बच्चों को बेहतर शिक्षा देने के साथ-साथ फिल्म जगत में भी सक्रिय रूप से काम करती रही। उस समय लीला अपने करियर के ऐसे पड़ाव पर थी कि वो जिस भी चीज को हाथ लगाती सोना हो जाता। ऐसे समय में लीला को बॉम्बे टॉकीज से जुड़ने का मौका मिला। लीला की अदाकारी और कलाकारी से काफी प्रभावित होकर बॉम्बे टॉकीज ने लीला को उस दौर के सुपरस्टार अशोक कुमार के साथ फिल्म कंगन के माध्यम से पर्दे पर उतारा। फिल्म में लीला मेन रोल में थी। कंगन हिंदी सिनेमा की पहली ब्लॉकबस्टर फिल्म मानी जाती है।
साजन क्यों बंधन में बांधा।
दर्शकों में अशोक और लीला की जोड़ी काफी लोकप्रिय हुई। इसके बाद लीला ने अशोक कुमार के साथ कई बेहतरीन फिल्में की। अशोक कुमार के साथ तीन हिट फिल्में कंगन, बंधन और झूला से न केवल लीला जी के नाम का डंका बजने लगा, बल्कि आगे चलकर अशोक कुमार भी इंडस्ट्री में बड़ा नाम बने। अभिनेता अशोक कुमार ने भी माना था कि बिना कुछ कहे सिर्फ आंखों से अपनी बात समझा देने का हुनर उन्होंने लीला जी से ही सीखा था।
देखो फूलों के संग झूले सूरज किरण, डाली डाली पे झूल रहा।
लीला जी ने पहली बार मां का किरदार 1948 में आई देशभक्ति फिल्म शहीद में किया।
माँ जब सर पे कफन बांध लिया है तो डर किस बात का है?
माँ से कफन की बातें कर रहे हो और फिर कहते हो डर का।
इस फिल्म में उन्होंने सुपरस्टार दिलीप कुमार की मां का रोल निभाया था। हालांकि उस दौर में और भी ऐसी अभिनेत्रियां थीं जो मां का किरदार निभाती थी, पर दर्शकों को अपने अभिनय से बांध रखा था लीला ने, क्योंकि लीला प्यार और दुलार से भरपूर मां थी।
खिलेंगे फूल उस जगह पे तू जहाँ शहीद हो।
इस तरह मां के किरदार से लीला ने बॉलीवुड में अपनी अलग पहचान बनाई।
वतन की राह में वतन के नौजवान शहीद हो।
Leela Chitnis कुछ ही वक्त में मां के रोल को एंजॉय करने लगी और कहा जाता है कि उन्होंने मां के रोल में इतना खूबसूरत काम किया कि माना जाने लगा कि वो मां के रोल के लिए ही बनी है।
ए, अच्छी तो सभी हैं, लेकिन पगले शादी तो एक ही से करनी है ना।
शादी?
सन 1951 में राज कपूर की फिल्म आवारा में उनके निभाए मां के किरदार को भी लोगों ने खूब पसंद किया। बहरहाल 1950 और 60 के दशक में मां के कैरेक्टर से उन्हें खूब शोहरत हासिल हुई।
तूने मेरे बेटे का जीवन बनाया है, तूने उसे पाप के नरक में धकेला है। निकल जा मेरे घर से।
इन भूमिकाओं में वो सुनहरे रिम वाले चश्मे और सफेद साड़ियों में दिखाई देती थी। उनकी एक और यादगार फिल्म 1951 में आई द वेगाबॉन्ड भी रही।
गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ।
इन सबसे इतर Leela Chitnis के जीवन से जुड़ी एक कहानी भी बहुत रोचक है। सन 1941 की बात है। अखबार के पन्ने पर आए एक विज्ञापन ने देश भर में सनसनी मचा दी। दरअसल बात ये हुई कि सन उन्नीस सौ उनतीस में भारत में लॉन्च हुआ लक्स साबुन पहली बार अपनी एड में किसी भारतीय Actress को दिखा रहा था और इस विज्ञापन में नजर आने वाली वो खूबसूरत अदाकारा थी Leela Chitnis. वो लक्स के विज्ञापन में आने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री थी, वरना उनसे पहले लक्स के विज्ञापन में अंग्रेजी फिल्मों की अभिनेत्रियों का ही दबदबा था।
क्या कीजिएगा मेरी तस्वीर लेकर?
<laughs> आप नहीं जानती, मैं आपकी तस्वीर किसी पत्रिका में भेजूं तो मुझे बहुत बड़ा इनाम मिल जाएगा। एक ही मिनट की तो बात है, बैठ जाइए ना।
बीतते वक्त के साथ लीला जी के व्यक्तिगत जीवन में भी कई मोड़ आए। एक बार फिर से परिवार बसाने के लिए उन्होंने प्रोड्यूसर डिस्ट्रीब्यूटर सी आर गवालानी से दूसरी शादी की, लेकिन गवालानी ने उनके कमाए रुपयों को शराब में पानी की तरह बहाया और नई फिल्मों के कॉन्ट्रैक्ट के लेन देन को लेकर लीला के साथ धोखा किया। हालात ऐसे बने कि लीला को गवालानी से भी तलाक लेना पड़ा। बाद में उन्होंने पूंजीपति चंद्रशेखर आर्या से तीसरी शादी की। ये रिश्ता भी ज्यादा दिन नहीं चला। खैर, तीन शादियों के बाद भी वो अपने पहले पति के सरनेम से ही जानी जाती रही।
कहीं सपना न हो।
सच तो ये है कि उनका फिल्मी करियर कितनी ही बुलंदी पर क्यों न रहा हो, दाम्पत्य जीवन कभी सुखमय नहीं रहा। निजी जिंदगी में झूठे आडंबर, दिखावे से दूर रहकर फिल्मी पर्दों पर सहजता से अभिनय करने वाली चिटनिस ने अपने बच्चों को असीम प्यार देने की पूरी कोशिश की।
खिलो फलो इस तरह के पूरे।
मराठी भाषा में छपी Leela Chitnis की आत्मकथा चंदेरी दुनियेत पढ़कर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लीला ने किन संघर्षों से अपने करियर को आगे बढ़ाया। अगर वो आज के दौर में होती तो उनके बच्चों की खबरें तैमूर या आराध्या से कम चर्चित नहीं होती। चिटनिस के बेटे मानवेंद्र चिटनिस ने 2003 में द न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया कि उस दौर में जो भी महिलाएं एक्टिंग करती थी उन्हें वैश्या समझा जाता था। इसीलिए ब्राह्मण जाति में पैदा हुई चिटनिस को उन्हीं के समाज ने अलग थलग कर दिया था। बेटे ने कहा कि माँ ने कभी इसकी परवाह नहीं की, ना ही कभी पूर्वाग्रह को लेकर उन्होंने शर्म महसूस की। चंदेरी दुनियेत में लीला कहती हैं कि बॉम्बे टॉकीज की फिल्मों में काम शुरू करने से पहले मेरा चौथा बेटा राज पैदा हुआ था। तब से मुझे तनाव और द्वंद का एहसास होने लगा। पहले भी मैं फिल्मों में काम कर रही थी, लेकिन उस समय मेरे घर में सरजाबाई नाम की एक महिला थी जो बच्चों को पालती थी। लेकिन देर सवेर जब वो अपनी बेटी और दामाद के पास जाती तो ऐसा लगता मानो मेरा बड़ा साथी चला गया हो। घर में नौकरों की कमी नहीं थी, लेकिन ममता से पालने वाला कोई नहीं था। जब मैं थक कर घर लौटती तो सात साल का अजीत, छह साल की मीना, चार साल की बीना एक दूसरे की शिकायत करने लगते। हालात ये थे कि जब मैं स्टूडियो में शूटिंग कर रही होती तो अक्सर ही आया घबरा कर फोन करती और कहती, मैडम मैं क्या करूं, बच्चे बुरी तरह से शिकायत कर रहे हैं। आमतौर पर मैं फोटोशूट में व्यस्त रहती थी और बात नहीं कर पाती थी, लेकिन आया की आवाज के साथ-साथ पीछे से बच्चों के झगड़ों की आवाजें भी आती थी। उन्हें फोन पर बुलाकर मनाने की कोशिश करती। मैं सारा दिन शूट में व्यस्त रहती, लेकिन मेरा ध्यान घर में बच्चों पर ही लगा रहता। समय बीतने के साथ मैं और परेशान रहने लगी और बच्चों को बोर्डिंग स्कूल भेजने का फैसला किया। इन सब बातों से इतर लीला जी ने अपने जीवन में और भी कई महत्वपूर्ण फैसले लिए, जैसे उन्होंने अभिनय करने के अलावा 1955 में आई एक फिल्म आज की बात का निर्माण और निर्देशन भी किया।
जिंदगी के काफिले कुछ दूर चल।
लंबे समय तक फिल्मों का हिस्सा रही दिग्गज अभिनेत्री आखिरी बार फिल्म दिल तुझको दिया में काम करने के बाद फिल्मी दुनिया को अलविदा कह गई और वो अपने बड़े बेटे के साथ अमेरिका में रहने लगी। अपने शानदार फिल्मी करियर में लीड लेडी से लेकर कैरेक्टर भूमिका निभाने वाली लीला जी ने हालांकि खूब धन कमाया, लेकिन उनकी नाकाम शादियां, बच्चों के मेडिकल बिल और बिजनेस में नुकसान उनके लिए गुर्बत का दौर लेकर आए। 1980 में वो भारत छोड़कर अमेरिका चली गई। वहां जाने के बाद जीवन यापन के लिए उन्होंने बेबी सिटर, हाउस कीपर और लाइब्रेरियन के तौर पर भी काम किया। कभी लाइमलाइट और स्टार जैसी जिंदगी जीने वाली अदाकारा Leela Chitnis ने अमेरिका में ही 14 जुलाई 2003 को तिरानवे साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया और पीछे छोड़ गई भारतीय फिल्म जगत के इतिहास के पन्नों में अपनी सुनहरी दास्तान। लीला जी को हमारा शत शत नमन। दोस्तों, आज बस इतना ही। आपको ये एपिसोड कैसा लगा जरूर लिखिएगा। अब अपनी दोस्त और होस्ट रविंद्र को दीजिए इजाजत। नमस्कार, धन्यवाद, शुक्रिया।